हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टू माई चैनल सुप्रियास कॉरनर तो फ्रेंट्स आज मैं आपसे बास करने जा रही हूँ कि कुछ दिन पहले मैंने बच्चों के रूम का मेक ओर किया था और मैं चाहती है कि मैं आप भी देख सकें कि किस तरीके से कभी-कभी छोटी सी चीजों से रूम या घर कितने सुन्दर हो सकते हैं तो आप देख सकते हैं इस रूम की जो दिवाल है काफी सीलन आ गई है वैसे तो मेरे घर की हर दिवाल पे बहुत सीलन है मगर इस room में sealant बहुत ज़्यादा थी और मुझे कुछ change करने का मन हो रहा था तो फिर मैंने online wallpaper का order किया है उसका link मैंने आपको description box में दे दिया है सिर्फ 900 रुपे में 7 roll मिला था मुझे तो उससे room की दिवाल को मैंने काफी अच्छा कर लिया है तो आप देख सकते हैं यह मैंने amazon से मंगाया था और one by one मैं इसको देखना चाहरी हूं कि मुझे कुछ भी नहीं पता किसकी quality कैसे होगी लेकिन जस्ट ट्राइब किया था चलो अगर अच्छा होता है तो ठीक अगर नहीं भी अच्छा होता है तो क्या हो जाएगा तो इस तरीके से one by one मैंने इसको निकाल लिया है total seven roll मंगाया थे मैंने क्योंकि मैं रूम की जो दिवाल है वो 15 by 10 feet है और अब मैं इसे open कर रहे हूं काफी अच्छे से packing है इसकी बच्चों के रूम के लिए यह चाहिए था इसलिए मैंने से dark color का मंगाया है आप देख सकते हैं क्योंकि light color की अगर वाल हो और बच्चों ने थ्वासा pencil या pen चला दिया तो इसकी खुर्सूरती बिगड़ जाएगी तो इसे अब मैंने खोल लिया है और मुझे इसकी quality अच्छी भी लग रही है 45 cm की चोड़ाई है और लगबग 5 मीटर यारी 500 cm की लंबाई है तो पांस मीटर अपने आप में काफी होते हैं यह देखिए अब यहां पे मेरे husband और मेरे बेटे ने यहां पे स्टिक करना स्टार्ट कर दिया है अच्छे से चिपकाना है इसको और फ्वासा चिपकाने के लिए इसका जो है यह ध्यान देना है कि रिजाइन चिपकाते समय गलत नहों अगर यह रॉकेट बना है तो रॉक प्लम नहीं होती इसको चिपकाने में एक बार अगर आपके हाथ आगया अगर आपने स्टार्ट कर दिया तो कोई भी से इजी ली कर सकता है वाल पेपर चिपकाने से पहले आपको ध्यान देना है कि दिवाल को बहुत अच्छे से आफी जिस सर्फेस पर चिपका रहा है उस इसका कबर कपे स्टिक किया है मेरे बेटे नहीं किया है उसको मैंने काफी अच्छे से कराया था यह देखिए अब यह वाल पेपर इन लोगों ने मिलके चिपका दिया और आप रूम का लुक चेंज कर देख सकते हैं किना खुल्सूरत यह रूम लग रहा है है एकदम कंप से समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इसको हैट करने के लिए क्या करूं एक्साइट की वाल तो बहुत खुब सुर्इत होगी और एकसइद की वाल एससे देखने का मेरा मन नहीं हो रहा था तो फिर मेरे दिवाग में एक आइडिया आया कि जो साथ रोल मैंने मंगाया थे उसमें से दो रोल तो बिल्कुल भी यूज नहीं हुए थे और बाकी जो पांच रोल यहां पर इधर यूज हुए थे दूसरे साइडवारी वाल पे तो उसमें से काफी पार्ट बच चुका थ तो काफी सारा वाल पेपर बचा हुआ था और मैंने और मेरे बेटे ने मिलके क्या किया कि जो वाल पेपर बचा हुआ था और जो दो रोल थे उनको मिलाके हमने इस दिवाल पे ऐसे चिपका दिया आप देख सकते हैं फ्रैंस अब यवी वीडियो पूरा नहीं हुआ है लास्ट तक वीडियो जड़ूर से देखिएगा यविंके नास्ट वले वीडियो में ने बता आया है कि कवाड पे तो मैंने कैसे सही किया है और डूटील में बताया है अगर मेरे वीडिया को अच्छी लगती है तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब किजिए वेल बटन पर क्लिक किजिए ताकि मेरे नियू वीडियो की नियू आपको मिल सके तो और यह है वह वाली कबर जिसको हमें न्यू करना है फिर से वाल की तरह और वह वाल पेटा है वह करके दिखाएगा कि कितनी लंबी है वही सेम वही चीज है फाइव मीटर लंबी ये वाली भी वालपेपर है और ये मेरी भांजी है वह दोनों मिलके आपको दिखा रहे हैं शोकर है आप देख सकते हैं इतनी लंबी है फिर भी इस कबट के रही ही छोटी ही पड़ जाएगी अब ध्यान से देखना आगे के वीडियो को तो सबसे पहले आपको मने बताया था कि किसी भी वालपेपर को चिपकाने से पहले अच्छी से उस जगह को प्लीन कर लेजिए तो ये फिक्स सपाई का कारेकरम चल रहा है और ये लगबागा प्लीन हो चुका है ये इसकी साइस है और इसको कट चलने ही जरो तो ठीक है इसको स्टिक करो और ये मेरी क्यूट सी भान जी परी जो हेल्प करेंगे अपने भाया की अब बच्चे इस कबड को साइज ले रहा हैं कि वालपेपर कितना बड़ा हमें कट करना है और अब इन्होंने स्टिकर को रिमूव नहीं कि इसको अलप कर लेंगे और इसके बाद चिपकाने वाला प्रोसेस स्टार्ट होगा अब देखिए इस तरीके से आपको इस्टिकर को रिमूव करना है सेम वैसे ही होता है जैसे हम बच्चों का नेम स्टिप या गिफ्ट का लेवल जो आता है उसको हम लोग रिमूव करते है जैसे हम यह बिल्कुल वैसे ही है और बहुत इजी बच्र किस लग जाता है तो जैसे लग में बच्चों का's सबस्की लुगा कि अब इकालते जाए और हाथ से हैंकी से किसी भी चीज से उपर से इसको प्रेस करते जाए ताकि उसमें एर न बने यह दिखिए ऐसे यह चिपकता जा रहा है कि देखिए पूरा चिपक चुका है अब नेक्स्ट हम आते हैं फ्रंट वाले डोर पे फ्रंट के डोर पे भी ऐसे ही यहां थोड़ी सी प्राब्लम होगी चूंकि यहां पे इसका हैंडल भी है और साइट से क्लीनिंग मतलब अच्छे से चिपकाना है हैंडल को इनके पपर ने हलका सा लूज कर दिया था ताकि वाल पेपर को चिपकाने में प्राब्लम ना हो कि यह वाल पेपर बिल्कुल वाटर प्रूफ है अगर इस पर हलका सा निशान लग भी जाता है तो हम इसे हलका सा पानी से या पर सोप से करके इस पर क्लीन कर सकते हैं और मुझे यह वाल पेपर सच में बहुत अच्छा लगा जो मैंने दिवाल पे चिपकाई यह वह भी और यह जो कवर्ड पे चिपकाई जा रही है वह भी मिने इतना अच्छा ने सोचा था और यह देखे जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसे आप कटर से ऐसे करके कट कर सकते ह एक्स्ट्रा पार्ट को ऐसे निकाल दीजिएगा और अब इस कबर्ड के साइड वाला पार्ट जो कि था उसको भी मिने वाल पेपर को थ्वासा कट करके चिपका लिया है अब यह कंप्लीटली रेडी है आप देख सकते हैं लग रहा है कि वही वाला कबर्ड है है ना बिलक बच्चों का रूम आप देख सकते हैं बिलकुल चेंज बहुत ही खुबसूरत लग रहा है काना जी का फोटो मैंने यहां पी पोस्टर लगाया है क्योंकि यह दिवाल थी थोड़ी भरी भरी सी लग रही थी इसमें प्रिंटर यह ज्यादा है मगर मजबूरी थी और वैसे वाल पेपर लगा यह बहुत ही प्यारा लग रहा है और यह देखिए और यह वाल क्लॉक जो मैंने बनाया था इसका वीडियो मैंने आपको पहले भी शेयर किया है तो फ्रेंट्स वीडियो अच्छी लेगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यह है देखिए पहले का रूम मैं वीडियो नहीं बना पाई थी कि आपको शो करूँ और यह लास्ट का है बाद का डिफ्रेंस दिखाने के रिए मैंने ऐसा किया और यह है मैरी फेमिली के प्यारे-प्यारे बच्चे हाई हाई